हेलो फ्रेंट्स एंड वेलकम बेक टो चिकीज बाइलोजी अनदर वीडियो टुटोरियल इन दिस वीडियो टुटोरियल आई एम गोईंग टो डिस्कॉस अबाउट आफ्टर अगर आप लोगों का यह गलत हो सकता है या आप लोगों का आफ्टर कम्प्रिटी ओवर यही मैं आप लोगों के साथ में अपनी इस वीडियो में डिस्कस करूंगा तो फ्रेंट्स जब मैं फार्मा इंडिस्ट्री में वर्क करता था उस टाइम पर वहां पर बहुत सारे मैं आप लोगों के साथ में जो शेर करूंगा यहां पर जो नॉलिज को मैं शेर करूंगा वह सभी जो नॉलिज है या वह सभी जो ट्रिक्स हैं वह रियल लाइफ प्रेंड्स जैसे आप लोग अपणी करते हैं तो इसके बाद में आप लोग फार्मा इंडिस्ट्रि में स्विच करने कास नॉच रहे हैं तो यहां स्वीच करने से पहले आप लोगों के मन में एक miru आना बहुत जरूरी है कि यहां पर मेरा future क्या हो सकता है चूँकि आप लोगों को यहां पर future के perspective से सोचना है तो अगर आप लोग यह सोच रहे हैं कि यहां पर मुझे एक तम 20,000 तक की जोब मिल जाएगी तो यह आप लोग बिल्कुल गलत सोच रहे हैं यहां पर आप लोगों को 15,000 तक की जोब मिलेगी स्टार्टिंग में और अगर वो इंडिस्ट्री जो है MNC है तो आप लोगों को इतना पैसा मिलेगा यानि अगर वो इंडिस्ट्री जो है multi national industry है वो या multi national company है तो आप लोगों को इतना पैसा वहाँ पे मिलेगा अगर वो इंडिस्ट्री जो है एक domestic plant है तो वहाँ पे आप लोगों को 15,000 भी नहीं मिलेगा यह आप लोगों को पहले अपने mind में सोच के रखना है after जैसे आप लोगों वहाँ पे काम करेंगे, काम करते रहेंगे तो जब आप लोगों को 5 यर का experience हो जाएगा या आप लोगों को 10 यर का experience हो जाएगा तो उस टाइम पे जो आप लोगों की पर मंत की जो 7 भी होगी वो आप लोगों की 40,000 के एप्रोक्स महाँ पे हो जाएगी यह पक्काशी हो रहे है बट अगर आप लोगों के अंदर 5 यर के और 10 यर के patience हैं तो ही आप लोग pharma industry में switch करें और pharma industry में switch करने के पीछे बहुत सारे regions रहते हैं कुछ students की जो एक तरह से जो घर की condition होती है वो काफी जो है वो खराब होती है तो इस वज़े से वो लोग यह आप switch कर लेते हैं बट अगर आप लोगों के पास में और options हैं लाइक MSC के बाद आप लोगों के पास में PhD करने का option है तो आप लोग फार्मा इंडिस्ट्री में बिल्कुल भी switch मत करें आप लोग CSIR NET जो chemistry stream से exam होता है उसको आप लोग qualify करें और उसके बाद आप लोग अपना PhD कोर्स करें और पीचिडी कोर्स करने के बाद आप लोगों के पास में opportunity होती है प्रोफिसर बनने की assistant प्रोफिसर बनने की associate professor अगर आप लोग करने के बाद या पी हडी करने के बाद आप लोग किसी भी अगर आप लोग जो इनटरस्ट वो industre में है तो आप लोग फार्मऑ में बिग cult Link 2019 ने का करने के बाद दारिक्व मिलती old और कर आप लोग MST के बाद फार्मा इंडेस्ट्री में स्विच करते हैं तो आप लोगों को यहां पे जो छोटे-छोटे डिपार्डमेंट्स होते हैं जैसे प्रोडक्शन हो गया जैसे क्यूसी हो गया क्वालिडी कंट्रोल जैसे क्यूए हो गया जैसे बहुत सारे और भी डिपार्डमेंट्स होते हैं एक सैंप्लिंग का डिपार्डमेंट होता है वेरहाऊस में ठीक है जहां पे सैंप्लिंग होत तो आप लोग PhD कीजिए, आप लोग higher education में जाएए और अगर आप लोग option less में हो चुके हैं या आप लोगों के पास में कोई फर्दर option नहीं है तो आप लोग फर्दर future switch कर सकते हैं प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में आप लोग आ सकते हैं इसके पीछे वह मैंने आप लोगों के साथ में यहां पर शेयर की है और आप लोगों के लिए यह वीडियो जो है एक हेलफुल रॉल को लेकरें की और क्यूसी में जब आप लोग आते हैं किसी भी फार्मा इंडेस् के ही के तो यहां पर बहुष सारे सक्सवन स सता है QC के अंदर बी जैसे जी यह ऑलबी एक सेक्स्वन होता है जहां पर और आप लोगं वर्क करेंगे तो आई ओफ्रेंट्स ये वीडियो के लिए हेलफूल होगी इस वीडियो से लिधूल अगर आप लोगों का कोई कोशन है कोई क्वेरी है तो आप लोग उसको वीडियो के नीचे कमेंट बोक्स में जुरूर टाइप करें और आप लोग मेरे साथ में कनेक्ट हो सकते हैं चिकीज बाइलोजी के फेस्बुक पेज के साथ चिकीज बाइलोजी के इंस्टागराम एकाउंट के साथ और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फस्ट अब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब वहाँ पे जरूर करने हैं तो थैंक यू फ्रेंड्स थैंक यू फोर वोचिंग